हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है send Slack notification for new circle member. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ये समझेंगे कैसे आप ऑटोमेटिकली स्लैक पे मैसेज भेज सकते हैं, आपके टीम मेंबर्स को इन्फॉर्म कर सकते हैं जब भी कोई न्यू मेंबर क्रिएट हो सर्कल में। जी हाँ, ये पॉसिबल है। आप ये पूरा प्रोसेस ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, जो कि एक अमेजिंग Integration software है। अब जानते हैं प्रोसेस कैसे वर्क करता है। तो जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ट्रिगर में हम लेंगे सर्कल, एक्शन में हम लेंगे स्लैक। तो दोस्तों पूरे प्रोसेस में क्या होगा, जब भी कोई न्यू मेंबर क्रिएट होगा सर्कल में तो ऑटोमेटिकली वो पर्सन की डिटेल्स के साथ एक मैसेज रिसीव्ड हो जाएगा स्लैक पे। तो दोस्तों अगर आप भी ये पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप सीखना चाहते हैं तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मेरी स्क्रीन पे।
ओके फ्रेंड्स, तो ये है Pabbly का लैंडिंग पेज और आप इस पेज पे आ सकते हैं सिंपली आपके ब्राउज़र में टाइप करके pabbly dot com slash connect. यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है साइन इन का ऑप्शन, दूसरा है sign up for free option. तो अगर आप एक न्यू यूज़र हैं तो आपको सिंपली क्लिक करना है साइन अप फॉर फ्री वाली बटन पे और आप आपका अकाउंट बना सकते हैं केवल दो मिनट में। मैं क्लिक करूँगा साइन इन वाली बटन पे क्योंकि मैं एक एग्जिस्टिंग यूज़र हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है Pabbly Connect वाले डायलॉग बॉक्स में, क्लिक करना है एक्सेस नाउ और आप आ जाएंगे Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे। यहाँ पे आपको राइट हैंड साइड पे एक बटन दिखेगा क्रिएट workflow का, उस पर आपको क्लिक करना है। तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है एंटर workflow नेम here. तो दोस्तों बेसिकली हमको यहाँ पे हमारी workflow को कोई नाम देना है। लेट से मैं मेरी workflow को यहाँ पे नाम देना चाहता हूँ send Slack notification for new circle member. तो दोस्तों यही हमारा ऑब्जेक्टिव है, आप आपके हिसाब से कोई भी नाम दे सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद आपको क्लिक करना है क्रिएट वाली बटन पे और आप आ जाएंगे दोस्तों ये वाली स्क्रीन पे। यहाँ पे आपको दो इंपॉर्टेंट मॉड्यूल समझना है जो हमारे automation में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इनका नाम है ट्रिगर और एक्शन। तो दोस्तों ट्रिगर बोलता है when this happen, जिसका मतलब होता है जब ऐसा हो। तो एक्शन बोलता है do this, तो ऐसा कर दो। तो बेसिकली ट्रिगर हमारे automation को स्टार्ट करता है और एक्शन में हम वो पर्टिकुलर एक्शन परफॉर्म करते हैं जो हम करवाना चाहते हैं हमारी automation में। तो यहाँ पे आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करना है, उधर पर आपको एक्शन एप्लीकेशन चूज़ करना है। सबसे पहले हम ट्रिगर वाली स्टेप में काम करेंगे, तो इधर पर हम ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ कर लेंगे। तो चूज़ एप्लीकेशन में आपको यहाँ पे चूज़ करना है सर्कल। ओके, तो हम यहाँ पे सर्च करते हैं सर्कल और नीचे से आपको सर्कल चूज़ कर लेना है। उसके बाद दोस्तों ट्रिगर इवेंट में आपको यहाँ पे चूज़ करना है न्यू मेंबर और क्लिक करना है कनेक्ट वाली बटन पे। तो यहाँ पे एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है कनेक्ट Circle अकाउंट। तो बेसिकली हमको यहाँ पे जो सर्कल का अकाउंट है उसको Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है। आप सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ भी जा सकते हैं अगर आपने आपका कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है। इधर पर आपको प्रीवियस कनेक्शन शो होते हैं। यहाँ पे मैं जाऊँगा ऐड न्यू कनेक्शन के साथ और इधर पर हमको डालना है एपीआई टोकन और होस्ट। एक और चीज़ दोस्तों, जब आप ये automation बना रहे होंगे तो आपको आपके ब्राउज़र में सर्कल का अकाउंट लॉगिन करके रखना है और जो स्लैक का अकाउंट है उसको भी लॉगिन करके रखना है। ओके, अब इधर पर हमको एपीआई की कहाँ से मिलेगी और होस्ट हमको कहाँ से मिलेगा। सबसे पहले हम यहाँ पे होस्ट डाल देते हैं, तो enter your Circle account host. If your account URL is H T T P S Pabbly connect dot circle dot S O then your host will be Pabbly connect circle dot S O. तो बेसिकली जो स्लैश के अंदर वाला जो पार्ट है ये आपका होस्ट नेम होगा, ठीक है। तो हम आ जाएंगे सर्कल पे और इधर पर आप देख सकते हैं यूआरएल में हमको शो हो रहा है conpab dot circle dot S O. तो इसको हम यहाँ से कॉपी कर लेंगे और सिंपली यहाँ पे होस्ट में कर देंगे पेस्ट। आपको भी पूरा प्रोसेस कुछ इस तरह करना है।
उसके बाद आपको एपीआई को टोकन डालना है। एपीआई टोकन आपको कहाँ से मिलेगा? Enter the API token to get an API key, log in to your Circle account and navigate to settings, API, create a API token. Okay, हम आ जाएंगे सर्कल पे वापस। इधर पर आपको जाना है सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे, इधर पर आपको जाना है एपीआई पे, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ एग्जिस्टिंग एपीआई की मेरे को शो हो रही है। इधर से आपको क्रिएट टोकन पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे आप कोई रैंडम नाम दे दें आपकी एपीआई की को, फॉर एग्जांपल टेस्टिंग वन, ओके। और आप यहाँ पे देख सकते हैं एक न्यू की हमको मिल गई है, इसको हम यहाँ से कर लेंगे कॉपी। बेसिकली हमारा टोकन है, इसको हमने यहाँ से कर लिया कॉपी और सिंपली Pabbly Connect में आके इसको यहाँ पे कर देंगे हम पेस्ट। इतना प्रोसेस करने के बाद दोस्तों आपको क्लिक करना है सेव वाली बटन पे, और आप देख सकते हैं जो सर्कल का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो गया है कनेक्ट। अब नीचे आप फील्ड देख सकते हैं जैसे कि community आईडी, तो इधर पर मैं इसको सिलेक्ट कर लूँगा कॉन पैप को। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं save and send test request button. तो जैसे ही मैं save and send test request वाली बटन पे क्लिक करूँगा तो जो भी लास्ट मेंबर क्रिएट हुआ होगा सर्कल में उसका रेस्पॉन्स हमको यहाँ पे कैप्चर होगा, ठीक है। इधर पर लिखा है ए टास्क, इसका मतलब ये है जो सर्कल का कनेक्शन है Pabbly Connect के साथ वो एक पोलिंग बेस्ड कनेक्शन है। इसका मतलब ये हुआ हर आठ घंटे में Pabbly Connect चेक करता है कि कोई न्यू मेंबर ऐड हुआ है सर्कल में या नहीं, और इनकेस अगर कोई न्यू मेंबर ऐड हुआ है तो हर आठ घंटे बाद हमको उसमें Pabbly Connect में रेस्पॉन्स मिलेगा, ठीक है। तो इधर पर मैंने क्या करा, इधर पर मैंने एक एग्जिस्टिंग सब्सक्राइबर को इनवाइट भेजा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं डेमो डमी नाम है, ईमेल एड्रेस है demo user one two three at the rate Pabbly dot com, role में मेंबर शो हो रहा है, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर मेंबर का हमको डेटा कैप्चर होगा Pabbly Connect में, क्योंकि ये एट आवर्स के पहले ये क्रिएट हुआ है सर्कल में, ठीक है। तो मैं क्लिक करूँगा save and send test request वाली बटन पे और आप देख सकते हैं हमको यहाँ पे एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया। हमको यहाँ पे यूज़र आईडी मिल गई है, अपडेटेड एट हमको डेट एंड टाइम शो हो रहा है, नीचे हमको कुछ अदर डिटेल्स मिल गई हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और इधर पर अगर मैं नीचे आपको स्क्रॉल करके बताऊँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ईमेल आईडी है demo user one two three at the rate Pabbly dot com, name है डेमो और लास्ट नेम है डमी, ओके। और यहाँ पे उस पर्टिकुलर मेंबर की हमको सारी डिटेल्स रिसीव्ड हो गई है, ठीक है। तो इस तरह ये पूरा प्रोसेस काम करता है। अब हमारे automation की जो फर्स्ट स्टेप है वो हमने यहाँ पे कंप्लीट कर ली है। अब हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, send Slack notification for new circle member. तो हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि जब भी कोई न्यू मेंबर क्रिएट हो सर्कल में तो उसका हम एक नोटिफिकेशन अलर्ट भेज दें हमारी टीम को स्लैक पे, ओके। ये यूज़ केस डिफरेंट भी हो सकता है। मैं यहाँ पे यूज़ केस ले रहा हूँ कि मेरे को टीम मेंबर्स को इन्फॉर्म करना है। आप आपके हिसाब से अगर आपने एक पर्सनल चैनल भी क्रिएट करके रखा है स्लैक पे तो उसमें भी आप नोटिफिकेशन भेज सकते हैं, ठीक है। वो डिपेंड करता है यूज़ केस पे। यहाँ पे मैं एक्शन स्टेप में आऊँगा, इधर पर चूज़ एप्लीकेशन में आपको चूज़ करना है स्लैक, ओके। और नीचे से आपको स्लैक चूज़ कर लेना है और यहाँ पे एक्शन इवेंट में आपको चूज़ करना है सेंड चैनल मैसेज। क्लिक करेंगे कनेक्ट वाली बटन पे तो यहाँ पे एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपके स्क्रीन पे जो बोल रहा है कनेक्ट स्लैक अकाउंट। तो बेसिकली हमको यहाँ पे स्लैक और Pabbly Connect के बीच में कनेक्शन बिल्ड करना है। अगर आपने आपका कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो आप सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा सकते हैं। यहाँ पे मैं चाहूँगा ऐड न्यू कनेक्शन के साथ क्लिक करूँगा कनेक्ट विद स्लैक और इधर पर आपको टोकन टाइप देना है। तो enter the token type as either user और bot, know more about Slack tokens. तो आप यहाँ से इसके बारे में जान सकते हैं। अगर आप यूज़र सेलेक्ट करते हैं तो क्या होता है, एज अ बॉट सेलेक्ट करेंगे तो क्या डिफरेंस है, ठीक है। इधर पर हम टोकन टाइप दे देंगे बॉट, ओके।
क्लिक करेंगे सेव वाली बटन पे और यहाँ पे आप देख सकते हैं इधर पर शो हो रहा है Pabbly Connect is requesting permission to access the Pabbly Connect Slack workspace. Okay, तो इधर पर आपको क्लिक कर देना है अलाउ वाली बटन पे। और उसके बाद दोस्तों क्या होगा, आपका जो ऑथराइजेशन है वो यहाँ पे सक्सेसफुल हो जाएगा। इसका मतलब ये है जो स्लैक का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो जाएगा कनेक्ट। ओके, अब नीचे आप फीस देख सकते हैं जैसे कि चैनल, मैसेज, इमेज यूआरएल और कुछ अदर डिटेल्स। तो इधर पर हमको क्या करना है, चैनल सेलेक्ट करना है, किस चैनल में आप मैसेज भेजना चाहते हैं। तो यहाँ पे मैंने हाल ही में एक चैनल क्रिएट करा है जिसका नाम है सर्कल मेंबर्स अपडेट्स। तो मैं इस पर्टिकुलर चैनल में मैसेज भेजना चाहता हूँ, ठीक है। तो इधर पर आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे चैनल सेलेक्ट करना है। जो भी चैनल आपने क्रिएट करके रखे होंगे, करके रखे होंगे स्लैक में, वो आपको यहाँ पे शो होते हैं Pabbly Connect में भी। ओके, तो इधर पर हम सर्च कर लेते हैं circle, okay, circle members updates करके मैंने यहाँ पे चैनल जो क्रिएट करा है स्लैक में, ये हमने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। अब मैसेज क्या भेजना चाहते हैं, तो मैसेज आपको यहाँ पे ड्राफ्ट कर लेना है। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पे मैंने एक स्टैंडर्ड मैसेज ड्राफ्ट कर लिया। ये मैसेज कुछ इस तरह जाएगा, hello team, a new member is added in circle, find the details below, name, email, thanks. अब इधर पर दोस्तों आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ समझना है कि यहाँ पे हम डेटा मैप करेंगे। और मैपिंग कैसे करते हैं, मैपिंग आपको प्रीवियस स्टेप में जो रेस्पॉन्स रिसीव्ड हुआ उधर से आपको डेटा मैप करना है। इधर पर हम नेम मैप करते हैं, उसके बाद हम इसका इंपॉर्टेंस समझेंगे मैपिंग का। इधर पर हम सर्च कर लेते हैं डेमो। ओके, तो फर्स्ट नेम क्या है, डेमो, हम इधर पर पूरा नाम मैप कर देते हैं demo dummy. Okay, email address क्या है, ईमेल एड्रेस हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं। मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ ईमेल, और आप देख सकते हैं demo user one two three at the rate Pabbly dot com उसका ईमेल एड्रेस है। अब यहाँ पे आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये समझना है कि जो भी चीज़ हम यहाँ पे मैप करेंगे उसकी मदद से आपको हमेशा डायनेमिक रिस्पॉन्स जनरेट होगा, और जो भी चीज़ आप यहाँ पे मैनुअली टाइप करेंगे वो हमेशा स्टैटिक रहेगा। तो मैनुअली टाइप करना मतलब ये चीज़ हो गई है कि जब भी हमारा वर्कफ्लो रन होगा तो हर मैसेज हमारे चैनल में, जो स्लैक का चैनल है उसमें कुछ इस तरह जाएगा, ये स्टैंडर्ड मैसेज जाएगा, पर यहाँ पे जो ये वैल्यूज़ हैं, जो मैप करी गई वैल्यूज़ हैं, ये चेंज हो जाएंगी। मतलब जब भी कोई न्यू मेंबर ऐड होगा तो उसकी डिटेल्स हमको ऑटोमेटिकली यहाँ पे मिल जाएगी और उसके अकॉर्डिंग मैसेज चला जाएगा। इसलिए मैपिंग बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, आपको डेटा यहाँ पे मैप कर देना है जिसका भी आपको डायनेमिक रिस्पॉन्स चाहिए, ठीक है। तो इधर पर हमने हमारा स्टैंडर्ड मैसेज ड्राफ्ट कर लिया और डेटा भी मैप कर दिया है। इधर पर अगर कुछ इमेज यूआरएल आप भेजना चाहते हैं तो आप यहाँ पे डाल सकते हैं, इमेज ऑल टेक्स्ट डाल सकते हैं। यहाँ पे अभी रिक्वायर्ड फील्ड नहीं है, हमारे यूज़ केस में हम इसको अभी ब्लैंक छोड़ रहे हैं। और उसके बाद यहाँ पे कुछ अदर डिटेल्स है जो कि अभी रिक्वायर्ड नहीं है, आपको फिर सिंपली क्लिक करना है save and send test request वाली बटन पे। और आप देख सकते हैं हमको यहाँ पे एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया है, लेबल में शो रहा है ओके, वैल्यू में वन, इधर पर मैसेज टाइप मैसेज है, बॉट मैसेज गया है, और ये इस तरीके से ये कुछ मैसेज गया है, आप देख सकते हैं। ओके, तो हम आ जाएंगे स्लैक पे और ये देखते हैं कि हमारा जो automation है वो सक्सेसफुली वर्क कर रहा है कि नहीं। तो आप देख सकते हैं सर्कल मेंबर्स अपडेट्स करके चैनल में एक मैसेज रिसीव्ड हो गया है, hello team, a new member is added in circle, find the details below, name demo dummy, email address है demo user one two three at the rate Pabbly dot com, thanks. तो दोस्तों कुछ इस तरह आप ये पूरा प्रोसेस ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से। अब दोस्तों क्या होगा, जब भी कोई न्यू मेंबर क्रिएट होगा सर्कल में तो ऑटोमेटिकली एक चैनल मैसेज चला जाएगा स्लैक में, और ये प्रोसेस होगा हर आठ घंटे में जब भी कोई न्यू मेंबर क्रिएट होगा, ठीक है, क्योंकि ये पोलिंग बेस्ड कनेक्शन है।
अब दोस्तों अगर आप भी इस पूरे प्रोसेस पे काम करना चाहते हैं या इस automation को टेस्ट करना चाहते हैं तो इस workflow की जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो आप सेम workflow को क्लोन करके उस पर काम कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आपको इस workflow में कोई भी डाउट है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you.
यही नहीं दोस्तों, आप और भी integration बना सकते हैं Pabbly Connect की मदद से और आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पे। अगर आपकी कोई क्यूरीज हैं या कोई डाउट है तो आप हमको मेल कर सकते हैं forum at the rate Pabbly dot com पे। और अगर आपको कोई प्राइस रिलेटेड इशू है तो आप इस लिंक पे जा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.